हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे 11 जनवरी से लेके 20 जनवरी तक के करंट अफेयर्स। इसके पीछे वाले भी आपको मिल जाएगा धीरे धीरे और आगे वाले अब मिलते रहेंगे आगे। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं, अच्छा इसके अंदर हम लोग पॉइंट्स बना दिए हैं, इस पॉइंट्स को डील करते हुए चले जाएंगे ताकि आपको याद भी आसानी से रहेगा। सबसे पहले सबसे पहले जो भी इंपॉर्टेंट कंटेंट है उसको ऐड कर दिया गया है कैटेगराइज। हॉकी स्टिक के साथ जो गेंद है ये सिंबल दिया गया है किसको, तो कैप्टन अमरिंदर सिंह जो पंजाब के पूर्व सीएम थे कैप्टन अमरिंदर सिंह, इनकी पंजाब लोक कांग्रेस पार्टी, पार्टी का नाम क्या है, पंजाब लोक कांग्रेस पार्टी, इनको चुनाव चिन्ह के रूप में ये वाला सिंबल चुनाव इलेक्शन कमीशन के द्वारा अलॉट किया गया है। दूसरा एक और फैक्ट ये भी है कि तमिलनाडु सरकार ने कोविड नाइन्टीन के गाइडलाइन के अकॉर्डिंग जल्लीकट्टू का जो प्रोग्राम है उसको करने को मंजूरी दे दी है। अगला है <clears throat> गंजम जिला, ये सबसे पहले उड़ीसा के अंदर है, उड़ीसा के अंदर है और बाल विवाह मुक्त जिला घोषित कर दिया गया है। यानी, यानी ये जो जिला है वो वहाँ पे कोई भी चाइल्ड मैरिज नहीं होता है, उससे मुक्त इसको कर दिया गया है। कोविड नाइन्टीन वैक्सीन पे विशेष स्मारक डाक टिक, डाक टिकट एक साल पूरा होने के उपलक्ष्य में जारी किया जाएगा, डाक टिकट है जो जारी किया जाएगा। सफाई कर्मचारी आयोग, ये जो राष्ट्रीय सफाई कर्मचारी आयोग है, कैबिनेट के द्वारा इसके कार्यकाल को तीन साल के लिए, थ्री इयर्स के लिए और बढ़ा दिया गया है। तो ये नेशनल करंट अफेयर्स के अंदर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स था। दूसरा इंटरनेशनल में क्या हुआ, यासीन एक जहाज़ है, यासीन एक नाव है और ये पकड़ा गया है भारतीय कोस्टल गार्ड के द्वारा, यानी भारतीय तटरक्षक बल के द्वारा गुजरात कोस्ट के पास, गुजरात तट के पास पकड़ा गया है और ये पाकिस्तान का नाव है जिसको पकड़ा है इन्होंने। इसके बाद अभी आपको पता है, आ, पता ये आपको पता होगा कि आ, हुआ क्या कि अबू धाबी जो यूएई है उसके अंदर तेल भंडारण सुविधा केंद्र पे एक ड्रोन हमला हुआ, उसमें तीन में से दो भारतीयों की हत्या हो गई। उस हत्या की जो जिम्मेदारी है वो जिम्मेदार जिम्मेदारी जो है वो यमन के हूती विद्रोहियों ने लिया है। तो एक तो ये इसमें कितने भारतीय मारे गए और किसने लिया, तो ये दोनों हमको जानना है। फिर उसके बाद आर्थिक की बात करते हैं। आर्थिक की अगर हम बात करें तो स्टार्टअप इंडिया इनोवेशन वीक, ये अहम है, अच्छा सवाल है ये। Startup India innovation week actually ये 10 से लेके 16 फैब के बीच में इसका आयोजन किया जाएगा किया जाएगा। पहला स्टार्टअप इंडिया इनोवेशन वीक होगा, केंद्र सरकार के द्वारा इसका आयोजन किया जाना है। दो यहाँ पे डाटा है, 6.5 का, 8.3 का। तो यूनाइटेड नेशन ने 2021-22 के लिए भारत का जो इकोनॉमिकल ग्रोथ है उसको, भारत का जो इकोनॉमिकल ग्रोथ है उसको 6.5 की बात की है और उसी को वर्ल्ड बैंक ने 8.3 पे रखा है। तो दोनों का अपना अपना है यहाँ पे, ये यूनाइटेड नेशन का है और 8.3 जो है वर्ल्ड बैंक का है। इसके बाद अभी हुआ क्या, विश्व आर्थिक मंच डब्ल्यू ई एफ का दावोस एजेंडा 2022 में प्रधानमंत्री मोदी जी ने जलवायु परिवर्तन की प्रतिबद्धता के लिए थ्री पी की बात की, प्रो, प्लेनेट और पीपल, इस मूवमेंट की शुरुआत की गई है। किसमें? तो दावोस एजेंडा 2022 में विश्व आर्थिक मंच से प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के द्वारा ये किया गया है। एक्टिविजन ब्लिजार्ड, ये जो एक्टिविजन ब्लिजार्ड है ये एक्चुअली वीडियो गेम की कंपनी है। ध्यान से सुनिए, ये एक वीडियो गेम की जानी मानी कंपनी है। इसको, इसका अधिग्रहण माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा किया जा रहा है 68.7, 68.7 अरब डॉलर में एक्टिविजन ब्लिजार्ड का अधिग्रहण माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा किया जा रहा है। तो ये भी आर्थिक फैक्ट हुआ जो इंपॉर्टेंट है। साइंस एंड टेक की बात करें तो साइंस एंड टेक में पहली बार पहली बार चांग ए फाइव चीन का है, सबसे पहले चीन का है चांग ए फाइव। इसने पहली बार चंद्रमा के सरफेस पे, सतह पे पानी के लिए ऑन साइट सबूत का पता लगाया पानी के लिए। तो चंद्रमा के सरफेस पे पहली बार चंद्रमा का ऑन साइट पानी का जो सबूत है वो चांग फाइव के द्वारा लगाया गया, जो चीन का चंद्र प्रोब है, मून प्रोब है। जाफना कोलंबो के बीच में लग्जरी ट्रेन सेवा शुरू की गई है, जाफना और कोलंबो के बीच में, और इस ट्रेन सेवा शुरू करने में भारत ने श्रीलंका को सहायता किया था। कहाँ पे है? श्रीलंका में। भारत ने इसकी सहायता, भारत ने इसकी सहायता किया था। इसके बाद आपको Orang national park science and tech and environment के अंदर याद करना है। सबसे पहले ये है कहाँ? तो असम में, पहला। दूसरा, यहाँ पे असम सरकार ने क्या किया है, घड़ियाल के संरक्षण के लिए इसके एरिया को बढ़ाकर 3 गुना कर दिया है। 3 गुना बढ़ाने का जो आदेश है वो दे दिया गया है। तो ओरंग नेशनल पार्क के एरिया को 3 गुना बढ़ाने का डिसीजन लिया जा चुका है। Man portable anti tank guided missile, इसको M P A T G M, तो man portable anti tank guided missile actually क्या है, 11 जनवरी को डी आर डी ओ ने बनाया है, अ, स्वदेशी रूप से विकसित किया गया एक कम वजन का मिसाइल है। इसकी मारक क्षमता अगर आप बात, इसका टारगेट जो है 2.5 किलोमीटर तक का है रेंज, और इस रेंज के अंदर ये नज़दीक आ चुके टैंकों को मार गिराने में अचूक है, ठीक है, अचूक है। तो इसलिए ये सही, ये जो है, और ये काफ़ी कम वजन है तो इसलिए इसका यूज़ किया जा सकता है। उसके बाद एक अभी Indian state of forest report आया है, उसके अकॉर्डिंग, उसके अकॉर्डिंग जो भारत का टोटल वन और वृक्ष आवरण है वो 80.9 मिलियन हेक्टेयर है, जो टोटल twenty two, twenty four point six percent बैठता है टोटल मिला के।
फिलीपींस जो है वो भारत से मिसाइल ब्रह्मोस की खरीद करेगा और टोटल 37.40 यानी सैंतीस करोड़ चालीस लाख डॉलर की ये टोटल डील है जिसको मंजूरी दिया गया है। और ब्रह्मोस जो है दुनिया की सबसे तेज supersonic anti ship cruise missile है। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है यहाँ पे। दूसरा है open data week. Open data week की बात करें तो 17 से लेकर 21 जनवरी के बीच में आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय के द्वारा इसका आयोजन किया जा रहा है। आईएनएस रणबीर के साथ फैक्ट ये है कि आईएनएस रणबीर पर आईएनएस रणबीर पर एक विस्फोट हो गया था जिसमें नौ नौसेना के तीन जवान की हत्या हो गई थी, मतलब उनका डेथ हो गया था उसमें। ऑपरेशन सर्द हवा, सबसे पहले याद रखिएगा कि ऑपरेशन सर्द हवा बीएसएफ के जवान के द्वारा स्टार्ट किया गया है। बीएसएफ के जवान के द्वारा पाकिस्तान की सीमा पर स्टार्ट किया गया है और पाकिस्तान की सीमा पर राजस्थान में 23 से लेकर 23 से लेकर 23 से लेकर 28 के जनवरी के बीच में इसको किया जाएगा। इसके बाद सारथी मोबाइल ऐप की अगर हम बात करें तो सबसे पहले सारथी मोबाइल ऐप किसने लॉन्च किया, तो सेबी के द्वारा लॉन्च लॉन्च किया गया है। और ये इसलिए इसने स्टार्ट किया है, इसको लॉन्च किया है क्योंकि उनके जो भी इन्वेस्टर हैं उनके बीच में जागरूकता पैदा करने के लिए ये सारथी मोबाइल ऐप लाया गया है। फेमस पर्सन की बात कर लें, फेमस पर्सन इस दस दिन के बीच ही सबसे पहले Marlene Bergman, actually Marlene Bergman का डेथ हो गया है और ये 93, 93 इस के थे, संगीतकार थे, ऑस्कर विजेता थे ये। उर्जित पटेल की बात करें तो उर्जित पटेल को A I I B, A I I B में उपाध्यक्ष बनाया गया है और टोटल पाँच होते हैं, उनमें ये एक हैं। तीन साल इनका टेन्योर होगा और अगले महीने से ही उसमें उपाध्यक्ष नियुक्त हो जाएंगे। चीन में उसका बेस है। तो ये उर्जित पटेल से रिलेटेड फैक्ट है। उर्जित पटेल ट्वेंटी फोर्थ गवर्नर रह चुके हैं आरबीआई के। इसके बाद डेविड सासोली, डेविड सासोली यूरोपीय संसद अध्यक्ष डेविड सासोली की डेथ इटली में हो जाती है, इटली में हो जाती है। तो ये कोई खास नहीं है, बट एक इंफॉर्मेशन के लिए सिर्फ। चंद्रशेखर पाटिल, चंद्रशेखर पाटिल की बात करें, चंपा के नाम से ये फेमस है, चंपा के नाम से फेमस है, मशहूर कन्नड़ लेखक हैं, कन्नड़ लेखक हैं और इनका जन्म बेंगलुरु में हुआ था। इनकी डेथ हो जाती है तिरासी साल की उम्र में। झूलन गोस्वामी की बात करें तो झूलन गोस्वामी के साथ फैक्ट ये है कि लीजेंड लीग क्रिकेट ने झूलन गोस्वामी को, महिला क्रिकेटर को ऑल वीमेन मैच आधिकारिक टी, टीम का एम्बेसडर नियुक्त किया है। ठीक है, तो झूलन गोस्वामी को लीजेंड लीग क्रिकेट ने ऑल वीमेन मैच आधिकारिक टीम का एम्बेसडर नियुक्त किया है। ये झूलन गोस्वामी के साथ फैक्ट है। पियरे ओलिवियर गैरी गैरिंचस, ठीक है, ये जो हैं आईएमएफ, ये जो हैं वो आईएमएफ के मुख्य अर्थशास्त्री बने हैं। पियरे ओलिवियर गैरिंचस आईएमएफ के मेन अर्थशास्त्री बने हैं। गीता गोपीनाथ गीता गोपीनाथ का यह स्थान लेंगे। फ्रांसीसी नागरिक हैं, ठीक है, फ्रांसीसी नागरिक हैं और और अभी वर्तमान में कैलिफोर्निया यूनिवर्सिटी में Colson Center for International Business and Policy के डायरेक्टर भी हैं। तो अर्थ आईएमएफ के मुख्य चीफ इकोनॉमिस्ट इनको अपॉइंट किया गया है। Raghavendra Tanwar Raghavendra Tanwar Raghavendra Tanwar Indian Council of Historical Research ICHR के अध्यक्ष बनाए गए हैं। मिहिर दास उड़ीसा के अभिनेता थे, इनका डेथ हो गया 63 एज के एज में। फिर अली, अली खान इस्माइलोव अली खान इस्माइलोव जो है कजाकिस्तान के नए प्राइम मिनिस्टर बनाए गए हैं। डेविड सासोली डेविड सासोली यूरोपीय संसद के अध्यक्ष डेविड सासोली का 65 के एज में डेथ हो गया। अच्छा अभी हमने किया इसको। कवि माया एंजलो, ये जो माया एंजलो हैं वो एक्चुअली अमेरिकी सिक्के पर प्रदर्शित होने वाली पहली अश्वेत महिला है, इसलिए इसको याद रखिएगा माया एंजलो को। अमेरिकी सिक्के पे प्रदर्शित होने वाली पहली अश्वेत महिला माया <coughs> माया एंजलो है। एस सोमनाथ इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इसरो के अध्यक्ष यानी बनाए गए हैं, के सिवन का स्थान लेंगे। अभी जो <coughs> अभी एस सोमनाथ जो है वो केरल के तिरुवनंतपुरम के विक्रम भाई सारा विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र के निदेशक हैं। तो विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र के निदेशक हैं और इन्होंने अब ये अब इसरो के चीफ बनाए जाएंगे। लवलीना बोरगोहेन, ये जो लवलीना बोरगोहेन हैं ये टोक्यो ओलंपिक के कांस्य पदक विजेता मुक्केबाज हैं। इनको असम, ये मुक्केबाज हैं याद रखिएगा, टोक्यो ओलंपिक में कांस्य पदक इन्होंने जीता है <clears throat> और असम पुलिस में इनको डी डी वाई एस पी का पोस्ट दिया गया है। डी वाई एस पी का पोस्ट इनको दिया गया लवलीना बोरगोहेन को। वरिष्ठ पत्रकार कमाल खान एनडीटीवी के मशहूर पत्रकार थे, एनडीटीवी के थे। इनको गणेश शंकर विद्यार्थी पुरस्कार भी मिल चुका है, रामनाथ गोयनका पुरस्कार भी मिल चुका है। इनकी डेथ हो गई है हार्ट अटैक से। इनका सिक्सटी एज सिक्सटी वन मैंने इकसठ साल की एज में ही चौदह जनवरी को डेथ हो गया। नरेंद्र कुमार गोयनका, नरेंद्र कुमार गोयनका निर्यात परिधान निर्यात परिषद संवर्धन परिषद यानी यानी नरेंद्र कुमार गोयनका जो है ए ई पी सी ए ई पी सी के चेयरमैन बने हैं। सेवेंटी नाइनटीन सेवेंटी एट में इसकी स्थापना हुई थी कपड़ा मंत्रालय के अंतर्गत और मुख्य जो इनका मुख्यालय है वो गुरुग्राम हरियाणा में है। तो परिधान जो ड्रेस होता है, कपड़ा होता है, उसके निर्यात संवर्धन परिषद का इनको अध्यक्ष बनाया गया है। बाबर आजम पाकिस्तान के क्रिकेट खिलाड़ी हैं, इनको ICC men's T twenty of the year का कप्तान बनाया गया है, तो इनके लिए बड़ी उपलब्धि है ये। दिलीप संघाली, संघानी, दिलीप संघानी इफ्को इफ्को के अध्यक्ष के रूप में इनका चुनाव किया गया है। रॉबर्ट मेट्सोला रॉबर्ट मेट्सोला माल्टा के हैं। माल्टा के रॉबर्ट मेट्सोला को <coughs> मेट्सोला यूरोपीय संसद, यूरोपीय संघ की संसद की नई अध्यक्ष बनी है। विजय शेखर शर्मा, भाषाओं पर इंटरनेट पैनल ने विजय शेखर शर्मा को एम्बेसडर नियुक्त किया है। रॉबर्ट रॉबर्ट लेवांडोव्स्की, ये जो हैं वो पोलैंड के रॉबर्ट लेवांडोव्स्की ने को सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरुष खिलाड़ी का पुरस्कार दिया गया है। विक्रम देव दत्त एयर इंडिया के सीएमडी बने, <coughs> एयर इंडिया के सीएमडी बनाया गया इनको। उसके बाद एंटोनियो एंटोनियो हॉटा ओरोसे ओसोरियो, ये जो हैं वो क्रेडिट स्विस समूह के अध्यक्ष थे। कोविड नाइन्टीन के उल्लंघन करने पे इन पे जांच बैठाई गई, उसके उससे गुस्सा होकर इन्होंने क्या किया, रिजाइन दे दिया कि क्रेडिट स्विस समूह के अध्यक्ष से इन्होंने रिजाइन कर दिया है। उसके बाद एलेक्सोस एलेक्सोस फ्रांसियानोस ग्रीक चित्रकार हैं, इनका एथेंस में डेथ हो गया, एथेंस में डेथ हो गया। उसके बाद नारायण देवनाथ, नारायण देवनाथ पद्मश्री उनको मिल चुका है, मिल चुका था, बंगाल के हैं, बंगाल के थे, कार्टूनिस्ट थे। 97 की एज में इनका कोलकाता में नारायण देवनाथ का निधन हो गया। तो कार्टूनिस्ट थे, पद्मश्री मिल चुका था, इनकी डेथ हो गई। इब्राहिम बाउबकर कीता, माली के पूर्व राष्ट्रपति, इनका भी डेथ हो गया। बिरजू महाराज याद रखिएगा, बिरजू महाराज का डेथ हो गया। कथक, बिरजू महाराज जो थे वो प्रसिद्ध कथक डांसर थे, दिल्ली में इनकी डेथ हो गई है। शांति देवी की बात करें तो सामाजिक कार्यकर्ता पद्मश्री से सम्मानित शांति शांति देवी की भी अट्ठासी साल की एज में डेथ हो गया। अब हम लोग खेल को देखते हैं। खेल के अंदर सबसे पहले ये जो एडिलेड इंटरनेशनल टेनिस हुआ है, एडिलेड इंटरनेशनल टेनिस में भारत के खिलाड़ी बोपन्ना और रामनाथन की जोड़ी ने पुरुष युगल का खिताब जीता है। बोपन्ना ने और रामनाथन की जोड़ी ने एडिलेड इंटरनेशनल टेनिस में पुरुष युगल का खिताब जीता है। फिर राफेल नडाल की बात करें, कोविड पॉजिटिव थे ये, ठीक होके इन्होंने ठीक होके इन्होंने स्पेन में, स्पेन के खिलाड़ी हैं, इन्होंने Melbourne Melbourne summer set ATP two fifty tennis जो खिताब है वो इन्होंने जीत लिया राफेल नडाल ने। उसके बाद भरत सुब्रमण्यम, <clears throat> भरत सुब्रमण्यम के, के साथ फैक्ट ये है, भरत सुब्रमण्यम के साथ फैक्ट ये है, कि ये जो भरत सुब्रमण्यम है ये चौदहवें साल में, मात्र चौदहवें साल में भारत के तिहत्तरवें सेवेंटी थर्ड ग्रैंड मास्टर बन गए हैं। तो ये फैक्ट है इनके साथ। और अब ये एक चीज़ और है कि ओलंपिक सेल के द्वारा जो टॉप्स चलाया गया है टी ओ पी एस, ठीक, टारगेट ओलंपिक पोडियम स्कीम, इसके अंदर इसके अंदर अर्निबान लाहिड़ी, अदिति अशोक और दीक्षा डागर सहित दस एथलीट को इसके अंदर जोड़ा गया है। और आपको पता है कि युवा मामले और खेल मंत्रालय के अंदर ये एक मिशन है जिसमें आगे खिलाड़ी को तैयार किया जाएगा। अभी जब आज अभी आईपीएल जब होना है, आईपीएल जब होना है तो 2022 के लिए 2022 में वीवो को अब हटा दिया जाएगा, वीवो की जगह टाटा को उसका स्पॉन्सरशिप दिया जाएगा। तो अब जो 2022 का आईपीएल होगा वो वीवो आईपीएल नहीं कहला के टाटा आईपीएल कहलाएगा। एक्चुअली चीन के साथ जो गलवान में 2020 में झड़प हुई थी उसके कारण उनको एक बार एक साल के लिए वहाँ से हटा के दूसरी जगह डाला गया था, पर 2021 में फिर से इनको वीवो को जो है टाइटल स्पॉन्सरशिप दे दिया गया था, लेकिन 22 से ही हट जाएंगे और टाटा को इसको दे दिया जाएगा। ऋषभ पंत की बात करें तो इन्होंने रिकॉर्ड बना दिया। दक्षिण अफ्रीका के टेस्ट में शतक लगाने वाले पहले भारतीय विकेट कीपर बन गए हैं ये। ये उनका चौथा था। इसके पहले उन्होंने इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ शतक लगाया है और इन दोनों के खिलाफ भी शतक लगाने वाले भारत के वो एकमात्र विकेट कीपर बल्लेबाज हैं। तो इस तरह से दक्षिण अफ्रीका में तो एकमात्र ही है, इधर भी है। तो टोटल चार लगाया है, तीन उसने उन्होंने विदेश में लगाया है और तीनों दक्षिण अफ्रीका एक तरफ, दूसरी तरफ इंग्लैंड, तीसरी तरफ ऑस्ट्रेलिया। तो उस हिसाब से काफ़ी रिकॉर्ड भी इन्होंने अच्छे देश के खिलाफ लगाया है। India open title, India open जो टाइटल है, आ, टाइटल है उसका खिताब सिंगापुर के लोह किन सिंगापुर के लोह किन येव को हराकर लक्ष्य सेन ने जीता है। याद रखिएगा, लक्ष्य सेन के द्वारा जीता गया है। प्रकाश पादुकोण, किदाम्बी श्रीकांत ये सब भी जीत चुके हैं। लक्ष्य ऐसा करने वाले पांचवें भारतीय खिलाड़ी बन गए हैं और सत्रहवें नंबर के खिलाड़ी, अभी ओवरऑल सत्रहवें नंबर के जो खिलाड़ी हैं वो लक्ष्य सेन हैं बैडमिंटन में। नोआमी ओसाका, सबसे पहले नोआ, नोआमी ओसाका की बात करें तो ये जापान की हैं। और अभी फोर्ब्स ने क्या किया, फोर्ब्स ने क्या किया, एक लिस्ट निकाला है महिला खिलाड़ियों का अकॉर्डिंग टू कितने रिच, कितने कौन रिच हैं। तो उस रिच में सबसे नाओमी ओसाका जो जापान की हैं वो सबसे रिच हैं 424 करोड़ के साथ। पीवी सिंधु भारत की जो है वो सातवें स्थान पे है। सेरेना विलियम्स <coughs> और <coughs> दूसरे स्थान पे, उनके बाद वीनस विलियम जो है वो तीसरे स्थान पे। Naomi Osaka 424 crore, Serena Williams 340 crore, Venus Williams मात्र 84 करोड़। तो इस तरह से इन्होंने निकाला है लिस्ट। विराट कोहली की बात करें तो विराट कोहली चर्चा में इसलिए है कि दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ टेस्ट में दो एक से हार हो गई। उसके बाद इन्होंने टेस्ट की कप्तानी छोड़ने की बात की। अब ये टोटली तीनों कप्तान कप्तानी तीनों फॉर्मेट को छोड़ चुके हैं, यानी टी ट्वेंटी भी, वनडे भी और टेस्ट भी। <coughs> कोहली के नाम भी एक रिकॉर्ड है।
कि 40 से अधिक टेस्ट में दर्ज, टेस्ट में जीत दर्ज करने वाले ये चौथे कप्तान हैं। पहले ग्रीम स्मिथ हैं, दूसरे रिकी पॉन्टिंग हैं, तीसरे स्टीव वॉ हैं और चौथे ये बने। विराट कोहली के साथ साथ सानिया मिर्जा ने भी संन्यास ले लिया है। सानिया मिर्जा ने भी संन्यास ले लिया है और ऑस्ट्रेलिया ओपन में उन्होंने उसका उन्होंने महिला युगल में वो हार गई, उसके बाद उन्होंने संन्यास की घोषणा कर दी। छः ग्रैंड स्लैम ये युगल में जीत चुकी हैं और सिंगल में टॉप हंड्रेड में पहुंचने वाली एकमात्र भारतीय महिला टेनिस खिलाड़ी ये हैं। तो इस तरह से और इन्होंने अब अब जो है संन्यास ले लिया है। पद्मश्री पाने वाले भी सबसे कम उम्र की महिला खिलाड़ी हैं ये। टेस्ट रैंकिंग, अभी टेस्ट रैंकिंग एक जारी की गई है। तो एशेज सीरीज जो अभी ऑस्ट्रेलिया ने जीता है, ऑस्ट्रेलिया ने इंग्लैंड को फोर जीरो से हराने के बाद एशेज सीरीज में ये टॉप पे आ गए हैं और भारत की जो टीम है वो अब तीसरे पोजीशन में पहुंच गई है। अगला फैक्ट है पुरस्कार का, यानी प्राइज़ का। प्राइज़ में क्या है, सेवेंटी नाइन्थ गोल्डन जो गोल्डन ग्लोब्स अवार्ड जो है वो लॉस एंजल्स में आयोजित किया गया। कोविड के कारण किसी दर्शक को शामिल नहीं किया गया था। इसमें एंड्रयू गारफील्ड जो हैं उनको best actor film Tick Tick Boom के लिए और द पावर ऑफ डॉग को बेस्ट फिल्म और ओंग युंग ओंग योग सुंग को best supporting actor Squid Game के लिए दिया गया है। ऑस्कर के बाद ये जो गोल्डन ग्लोब है उसको सबसे इंपॉर्टेंट माना जाता है। विविध की बात करें, मिसलेनियस की बात करें तो बाल वीर बाल दिवस एक्चुअली कब याद रखना, 26 दिसंबर को, 26 दिसंबर को वीर बाल दिवस मनाए जाने की घोषणा की गई है। वो भी गुरु गोविंद गुरु गोविंद सिंह के पुत्रों को श्रद्धांजलि के रूप में ये मनाया जाएगा, ये इंपॉर्टेंट है। अभी अभी पासपोर्ट रैंकिंग 2012 आ गया, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स जो है वो आ गया, उसके अकॉर्डिंग भारतीय पासपोर्ट जो है वो 83 83 स्थान पे, इसके पहले 90, 90 पे था, 90 पे था, 83 पे पहुंच गया है। भारत के पासपोर्ट के साथ हम टोटल 60 देशों में बिना वीज़ा के यात्रा कर सकते हैं। एक्चुअली ये इंडेक्स ये बताता है कि किस पासपोर्ट में कितना दम है और बिना वीज़ा के वो कितने देशों में यात्रा कर सकता है। जापान और सिंगापुर टॉप पर है क्योंकि दोनों ही देश एक सौ बिरानवे टोटल, अच्छा टोटल 199 देशों को शामिल किया गया है इसके अंदर। इसमें 192 देशों में जापान और सिंगापुर के लोगों को वीज़ा लेने की ज़रूरत नहीं है, <clears throat> वो जा सकते हैं। तो टॉप पे इनका पासपोर्ट है। अफगानिस्तान, पाकिस्तान सबसे नीचे में है। France, Netherland, Sweden, Austria, Denmark ये चौथे स्थान पर एक साथ हैं। आयरलैंड, पुर्तगीज, पुर्तगाल पाँचवें स्थान पे हैं। America, Britain, Switzerland, Norway, Belgium, New Zealand सब एक साथ साथ छठे स्थान पे हैं। इस तरह से मध्य एशिया शिखर बैठक, इसके साथ फैक्ट ये है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा वर्चुअल रूप से पहली बार भारत मध्य एशिया शिखर बैठक की मेजबानी की जाएगी। Kyrgyzstan, Kazakhstan, Tajikistan, Turkmenistan, Uzbekistan के राष्ट्रपति भी इसमें पार्टिसिपेट करेंगे।
और ये जो भारत और मध्य एशिया शिखर सम्मेलन है वो मध्य एशियाई देशों के नेताओं के बीच की एक अस्थायी और व्यापक साझेदारी का एक प्रतीक है। तो ये इंपॉर्टेंट कंटेंट है टोटल दस दिनों का, और यहाँ से आपके सवाल मिस नहीं होंगे, सवाल आपका यहाँ से छूटेगा नहीं। और ये सारे कंटेंट जो है इसके इसमें जो डिटेल फैक्ट है वो आप वो अवेलेबल करवा दिया जाएगा store सेक्शन पे। स्टोर सेक्शन में जो हमारा करंट अफेयर्स का अलग से एक सेक्शन बनाया गया उसके अंदर।